नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके सामने फिर से बड़ा ही प्यारा सा एक Knitting Pattern लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए हमें कास्ट ऑन करने हैं छः के मल्टीपल के हिसाब से फंदे, मल्टीपल ऑफ सिक्स। तो इसके लिए हमने छः प्लस छः इस तरह से फंदे लेते हुए जाना है, प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा अपने पैटर्न को इक्वल करने के लिए और दो फंदे हमारे एजिंग के होंगे। तो यहाँ पे मैंने देखें डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए नीडल पे सोलह स्टिचेस डाले हैं, सोलह फंदे डाले हैं, जिससे कि दो बार हमारा पैटर्न बनेगा बारह और चार फंदे एक्स्ट्रा। Right Side से पैटर्न स्टार्ट होगा तो मैंने एक सिलाई उल्टे फंदे बनाते हुए कंप्लीट की है और सीधे तरफ में आ गई हूँ। आपने बॉर्डर के बाद Right Side से पैटर्न को स्टार्ट करना है। हमारा ये पैटर्न बारह रोज़ में कंप्लीट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। रो वन है हमारे पैटर्न की Right Side से। एजिंग का फंदा स्लिप करने के बाद दो फंदे सीधे बनाएंगे, Knit 2 Stitches, दो फंदे सीधे, धागे को अपनी तरफ करके अगले चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे उल्टे। तो यही हमारा रिपीट पैटर्न चलेगा छः फंदों पे, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। फिर से रिपीट पैटर्न करेंगे छः फंदों पे, दो फंदे सीधे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे। तो row one right side knit two stitches and purl four stitches बनाते हुए हमने अपने नीडल पे जितने भी फंदे होंगे वो हमने इसी तरह से रिपीट करते हुए जाना है। दो फंदे जो एक्स्ट्रा हैं वो हमने सीधे बनाने हैं और लास्ट एजिंग का फंदा हमारा सीधा बनेगा। तो रो वन Right Side हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आगे हैं Wrong Side और ये हमारे पैटर्न की सेकंड रो है। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से एजिंग का फंदा स्लिप करने के बाद देखें दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, एक, दो, Purl 2 Stitches, धागे को पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। रिपीट पैटर्न चलेगा छः फंदों पे, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे। यही रिपीट करते हुए जाना है हमने छः छः फंदों पे। तो row two wrong side purl two stitches and knit four stitches.
रिटर्न इंस्ट्रक्शंस आपको सारी जो है इसकी एब्रीवेशंस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, आप वहाँ से पूरा कंप्लीट देख सकते हैं। और देखिए लास्ट का एजिंग का फंदा हमारा उल्टा बन गया। तो रो टू Wrong Side हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम आगे हैं सीधी तरफ और ये पैटर्न की थर्ड रो है Right Side. एजिंग का फंदा स्लिप करने के बाद दो फंदे सीधे, knit two stitches, purl 4 stitches, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन और ये चार, छः फंदों पे रिपीट पैटर्न चलेगा। दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। जैसे हमने रो वन बनाई है सेम बनेगी रो थ्री, दो फंदे सीधे और चार फंदे उल्टे। यही हमने बार बार छः छः फंदों पे रिपीट करते हुए जाना है। हमारे नीडल पे जितने भी स्टिचेस होंगे तो इसी तरह से हमने अपनी रो थ्री को कंप्लीट करना है। तो row three right side, knit two stitches and purl 4 stitches. Last का एजिंग का फंदा सीधा बनेगा Right Side से। फोर्थ रो है हमारे पैटर्न की Wrong Side है। फर्स्ट फंदा स्लिप करने के बाद दो फंदे उल्टे, Purl टू स्टिचेस, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे। यही रिपीट पैटर्न चलेगा छः छः फंदों पे, दो फंदे उल्टे और चार फंदे सीधे। तो row four wrong side, purl two stitches and knit 4 stitches. ये बहुत ही आसान सा पैटर्न है पर लुक वाइज ये बहुत ही सुंदर बनता है। देखिए ये फोर्थ रो हमारी Wrong Side से कंप्लीट हो गई। अब हम आगे हैं सीधी तरफ और ये पैटर्न की फिफ्थ रो है, रो फाइव Right Side. देखिए पहला फंदा स्लिप करने के बाद अब देखिए आप क्या अच्छा इसको बुनेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे लूप निकालनी है इसलिए मैंने इसको बुना, नहीं तो आप इसको स्लिप रख सकते हैं। अब देखें यहाँ से हमने लूप निकालनी है, दो फंदों सीधे बनाए हैं जो इसके इस तरह से सेंटर से हमने यूँ करके खींच के देखेंगे, हमने ये यहाँ से बिल्कुल लास्ट से चार फंदे छोड़ के ना, चार स्टिचेस बिलो हमने इसको लूप देनी है। यहाँ पे एक दो तीन और चार, यहाँ से हमने लूप निकालनी है। दो सीधे फंदों के बीच से हमने लूप निकालनी है इस तरह से, एक दो तीन और ये चार, यहाँ से नीडल डाल के इस तरह से अब हम लूप निकालेंगे।
और फिर इसको लेफ़्ट नीडल पे लेके दो फंदों का एक फंदा करेंगे फ्रॉम बैक लूप, उल्टी तरफ से, पिछली तरफ से दो फंदों का एक फंदा करेंगे। फिर सेम जगह से हमने एक और लूप निकालनी है, Loop 1, इसको लेफ़्ट नीडल पे लेंगे और उसके साथ जो दूसरा फंदा है उसको हमने इन दोनों को लेके Knit टू टुगेदर करना है, दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। अब हम अपनी तरफ धागा करेंगे और चार फंदे उल्टे बनाएंगे, दो, तीन और ये चार। अब देखें ये छः फंदों पे रिपीट पैटर्न बार बार रिपीट करेंगे छः फंदों पे इसी रो में। फिर से देखें दो फंदे सीधे आ गए हैं, इन दोनों फंदों के बीचों बीच हमने बिल्कुल नीचे बिलो जो फर्स्ट हमारा जहाँ पे रो होती है वहाँ से हमने लूप निकालनी है और इस तरह से लेफ़्ट नीडल पे लेके दो फंदों का एक फंदा सीधा बनाना है फ्रॉम बैक लूप, और फिर एक वहीं से लूप निकालेंगे और उसको लेफ़्ट नीडल पे यूँ लेके अगले फंदे के साथ यूँ करके इसको Knit टू टुगेदर करेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर धागे को अपनी तरफ अगले चार फंदे उल्टे। तो row five right side loop one knit two together from back loop, फिर से दोबारा करेंगे loop one knit two together from back loop और Purl 4 स्टिचेस करेंगे। अब जो दो फंदे आगे हैं इनको भी हम सेम वैसे ही बनाएंगे, लूप निकाल के दो का एक करेंगे इस तरह से Knit टू टुगेदर, दो फंदों को सीधा बनाएंगे और दो का एक करेंगे Knit वाइज। फिर नीचे से वहीं से सेम स्पेस से हमने एक और लूप खींचनी है और अगले फंदे को भी हमने दो फंदों का एक करते हुए Knit वाइज दो का एक कर लेना है यूँ करके। और हमारा जो लास्ट का फंदा है इसको हम सीधा बना लेंगे। तो रो फाइव Right Side से कंप्लीट हो गई। अब हम आगे हैं Wrong Side और ये हमारे पैटर्न की सिक्स्थ रो है। रो सिक्स Wrong Side, पहला फंदा हमने स्लिप किया, उसके बाद दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागे को पीछे करके अगले चार फंदे सीधे बनाएंगे। उल्टी तरफ से आपको जो फंदा जैसे दिखेगा हमने उसकी वैसे ही बुनाई करनी है। ये देखिए दो फंदे आगे उल्टे हैं तो उनको Purl टू करेंगे और आगे सीधे फंदे हैं तो सीधे चार बुन लेंगे। तो row six wrong side purl two stitches and knit four stitches, दो फंदे उल्टे चार फंदे सीधे बुनेंगे और एजिंग का लास्ट फंदा हमारा उल्टा बना जाएगा। तो रो सिक्स Wrong Side से हमारी कंप्लीट हो गई है। अब देखिए छः सिलाइयों के बाद इस तरह से छः सिलाइयों के बाद अब हमने इन दो पैटर्न के बीच में पैटर्न को शिफ्ट करना है, इन दोनों के बीच यहाँ पे और इन दोनों के बीच में यहाँ पे। तो इसको हम अब शिफ्ट करेंगे और देखें पैटर्न को रिपीट करेंगे और शिफ्ट भी कर लेंगे। अब ये दो फंदे हैं, ये वाले सीधे बनेंगे और ये वाले स्टार्टिंग के चार फंदे उल्टे बनाएंगे। तो देखें रो सेवन Right Side से Purl फोर स्टिचेस करेंगे, चार फंदे उल्टे, तीन और ये चार, चार फंदे उल्टे। अब ये दो फंदे सीधे बनेंगे, एक और दो, दो फंदे सीधे। अब यही रिपीट पैटर्न चलेगा, चार फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। दो फंदे जो एक्स्ट्रा हैं वो हमने उल्टे बना लेने हैं और लास्ट का फंदा भी उल्टा बनेगा, क्योंकि वो चार फंदों में आएगा तो लास्ट के चार फंदे उल्टे बनेंगे। अब हम आगे हैं उल्टी तरफ और ये हमारे पैटर्न की एट्थ रो है, Wrong Side से आठवीं सिलाई। Knit फोर यानी कि चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो तीन और ये चार, चार फंदे सीधे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। अब इन्हीं छः फंदों को रिपीट करते हुए जाएंगे पूरी रो में हम, चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। तो row eight wrong side knit four stitches and purl two stitches, चार फंदे हमारे लास्ट के सीधे आ जाएंगे। Wrong Side एट्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आगे हैं सीधी तरफ और पैटर्न की नौवीं सिलाई है, नाइन्थ रो। देखें चार फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, Purl फोर स्टिचेस, धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, Knit 2 स्टिचेस। यही छः फंदे रिपीट करते हुए जाएंगे। Row nine right side purl four stitches and knit two stitches. सीधी तरफ से हमने चार फंदे उल्टे बनाते हुए जाना है और दो फंदे सीधे बनाने हैं। लास्ट के चार फंदे हैं ये हमने उल्टे बना लिए और हमारी ये सीधी तरफ से रो नाइन्थ कंप्लीट हो गई है। अब हम आ जाएंगे उल्टी तरफ Wrong Side और ये हमारे पैटर्न की टेंथ रो है। चार फंदे सीधे बनाएंगे, Knit फोर स्टिचेस, एक दो तीन चार, फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, Purl टू स्टिचेस। यही छः फंदे रिपीट करते हुए जाएंगे, चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। Row ten wrong side, knit four stitches and purl two stitches. यही रिपीट करते हुए जाएंगे। लास्ट एजिंग का फंदा भी हमारा सीधा बनेगा। अब हम आगे हैं Right Side, सीधी तरफ से हमारे पैटर्न की ये इलेवेंथ रो है। अब देखें दो, तीन और चार, चार फंदे उल्टे बनाने के बाद अब हमने इन दो सीधे फंदों के सेंटर में फिर से वैसे ही लूप निकालनी है। और देखें ये बिल्कुल यहाँ से हमें दिख रही है दो, तीन और ये नीचे चार, यहाँ से हमने लूप निकालनी है। यहाँ नीडल डाल के एक, दो, तीन और चार नीडल डाल के एक लूप खींचेंगे। लूप निकाल के हमने इसको लेफ़्ट नीडल पे लेना है और दो का एक फंदा बना लेना है, Knit टू टुगेदर। फिर वहीं सेम स्पेस से हमने लूप निकालनी है और उसको लेफ़्ट नीडल पे लेके अगले सीधे फंदे पे यूँ लेना है दोनों को और दो का एक बना देना है, Knit टू टुगेदर करना है From back loop. और अगले चार फंदे फिर से हमने उल्टे बनाने हैं, रिपीट पैटर्न चलेगा। और यहाँ दो फंदे हैं, इन दो में से हमने फिर से लूप निकाल के इस तरह से दो का एक करना है, knit two together from back loop. फिर वहीं से हमने एक लूप लेनी है और इसको लेफ़्ट नीडल पे लेके दो का एक फंदा करना है, knit two together from back loop. धागे को अपनी तरफ करके अगले चार फंदे उल्टे बनाएंगे। तो रो इलेवन Right Side से हमने ऐसे ही रिपीट करते हुए जाना है सभी फंदों पे। अब हम आगे हैं Wrong Side और ये हमारे पैटर्न की ट्वेल्थ रो है, बारहवीं सिलाई उल्टी तरफ से। चार फंदे सीधे बनाएंगे, तीन और चार, चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। अब हमें Wrong Side से जो जैसा फंदा दिखेगा वैसा ही हमने बना लेना है। सीधे फंदों की बुनाई पे सीधी बुनाई करेंगे और उल्टे फंदों की बुनाई पे उल्टी बुनाई करेंगे। तो row twelve wrong side, knit four stitches and purl two stitches. तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये पैटर्न कैसा लगा और आपने अपने किस प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को इस्तेमाल किया। तो ये देखें बारह सिलाइयों में हमने अपने पैटर्न को रिपीट भी कर लिया और शिफ्ट भी कर लिया डिज़ाइन को। तो इस तरह से बारह सिलाइयों बनाने के बाद इस तरह से इसकी लुक आई है। देखें बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनकर आया है। बहुत ही उभरा उभरा सा फील होता है और कितना सुंदर सा डिज़ाइन बनकर आया है। आपने इन्हीं बारह सिलाइयों को बार बार रिपीट करते हुए जाना है। जितनी भी आपको अपने प्रोजेक्ट में लेंथ चाहिए, जो भी आप प्रोजेक्ट बनाएंगे, इन्हीं बारह सिलाइयों को रिपीट करते हुए जाएंगे। छः छः फंदों से आपने गुना करते हुए अपने फंदे ले लेने हैं और बारह सिलाइयों को रिपीट करना है। तो आप इसको अपने किसी भी रंग में बना सकते हैं। तो देखिए मैंने ये ज़्यादा फंदों पे बनाया है, तो इस तरह से इसकी लुक आई है। आप इसको ladies cardigan, jacket, sweater, ladies Koti, gents sweater, baby project, baby frocks, muffler, caps, shawl, blanket किसी पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऑल इन वन प्रोजेक्ट है, आप इसको किसी भी अपने डिज़ाइन इसको किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो ये देखिए छः फंदे, छः फंदे, छः फंदे इस तरह से, और ये चार एक्स्ट्रा हैं, दो डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और दो हमारे एजिंग के फंदे हैं। तो इस तरह से बार बार रिपीट करते हुए बारह सिलाइयों को जाएंगे। उल्टी तरफ से भी ये देखिए इतना प्यारा बनकर आता है और सीधी तरफ से देखिए कितनी प्यारी लुक है इसकी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। तो मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ। Thank you.